कौन किसको टोपी देता कौन किसको धोका देता कौन चोर कौन है साधू कौन है सच्चा कौन है जुटा भोलेगा कोपल भाड आईगा कोपल भाड देखिये गोपल भाड ये है गोपल भाड थोड़ा खटा थोड़ा मिठा सच्ची बातें कहानी में लिप्टा खुशियों की जौगत लेकर हसी का तफा भोलेगा कोपल भाड आईगा कोपल भाड देखिये गोपल भाड ये है गोपल भाड ऐसा चरित्रा बड़ा ही पिछीत्रा धुमक धुमक कर करे देखो नित्रा ऐसा चरित्रा आनों से सुनो जरा छुप छाप सुचो जरा आखो से देखो जरा भोलेगा कोपल भाड आएगा कोपल भाड देखिए कोपल भाड ये है कोपल भाड भोलेगा कोपल भाड आएगा कोपल भाड देखिए कोपल भाड ये है कोपल भाड माजी नविन की पत्नी का क्या क्या गहना है बहुत कुछ है जुमके कंगन हार और सिताहर सिताहर है इसके पास वो नहीं है कभी देखी पहनते हुए नहीं देखी हो ना हाँ तो फिर सुनिए माजी आज अपना सिताहर पहन के तला हुजाना पानी लाने क्या करूं रहे का तब तो पहनूंगी तो फिर साहब जी को बनाने के लिए बोल दीजिए हाँ ओ क्या सिताहर बना के देंगे वो तो बहुत ही कंजूस है सिताहर बनवा देंगे एक तरीका है मेरे पास बता क्या तरीका है आप अपने पती के पसंद की खाना बना के उनको प्यार से खिलाईए वो ठीक मान जाएंगे ठीक बोल रही है तू अज मैं वही करूंगी स्वामी बहुती दिन से मुझे मास खाने का मन कर रहा है क्या करूं बता ये जर रहा पार्वती और क्या करोगी धर्ती पर तुम्हारे अनेको भक्त हैं जिस किसी को सपना दिखाओ और हासिल करो प्रतेक मनुशे को स्वपने दिखा के मांगना अच्छा नहीं लग रहा है इसलिए मैं सोच रहे हूँ दर दिखा के मांगू टकैती क्या बोले हैं आप नहीं बोल रहा हूँ क्या दर दिखाओगी रोक भे मृतू भे जो तुम्हारी इच्छा लेकिन तुम किसको दर दिखाओगी दिब्वे द्रिष्टी में वही तो ढूंड रही हूँ में वाह इतना बड़ा आयोजन है चावल, दाल, भुजिया, खीर, आलुद्दम ठीके ठीके बहुत हो गया खाने बैठी चाचा बैठता हूँ चपपन भोग लेके बैठा है इसी को भै दिखा के मांगूंगी इतने भक्त रहते उए आखिर उसी को क्यूं? क्यूं नहीं? सुना हूँ, नाई का बेटा बहुत चालाख है मेभी कम बुद्धिमान नहीं हो स्वामी वाह, वाह इतना स्वाध है एक बाद बताओ लक्ष्मी नहीं, कुछ नहीं बोलो न, लेकिन किन तु क्या लगा रखी हो? नहीं, मैं बोल रही थी न, मतलब मतलब मुझे न, एक सीताहार चाहिए क्या? सीताहार, सीताहार जी चपपन भोग लेके बैठा है इसी से परवंद करूंगी मैं बाप, रे बाप मेरे पेट में कितना दर्द हो रहा है लगता है मल ही जाओगा अब लक्ष्मी देखो अरे, अरे, आपको क्या हो गया? अरे, ओ, बतासी बतासी, काँ है तू इधर आत? देख, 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 तिरे साहाब जी को क्या हो गया? मैं पहले ही बोली थी किसीताहर मुझे नहीं चाहिए देख, सुनके कैसे कैसे करने लगे अरे आपको क्या हो गया अरे लक्ष्मी मैं मर जा रहा हूँ मुझे बचाओ मा दूरुगा मेरी पती का रक्षा करो मा मेरे सुहाग का रक्षा करो तया करो मा इस पीड़ा से मुझे मुक्त करो मा मैं बचन देता हूँ मा ठीक हो जाने पर मैं तुम्हें जोडा भैस चढ़ाऊंगा तया करो मा तया करो पारवती अब तुम्हारी मानस खाने की इच्छा पुर्ण होने वाली है तुम्हारे गोपाल की पीडा समात हो गई सिर्फ मासी क्यों स्वामे फल मिठाई कुछ नहीं सोचो तो दो दो भैस अकेले खा पाओगी नहीं वो तो नहीं सकूंगी मैं उपर से और कंद मूल फलफूल तुम तो नर प्राणी जैसे लालची हो गई हो नहीं नहीं यह अच्छी बात नहीं है अब गोपाल को पीडा मुक्त करो ठीक है स्वामी अरे लक्षमी कहा हो देखो मेरे पेड का दर्द गायव हो गया सुनती हो अरे लक्षमी कहा हो मुझे खाने को दो मुझे भूग लगी है लक्षमी तुम कहा हो नहीं नहीं आज आपको कुछ नहीं खाना होगा चुपचप सोईए ओ जो बोलता हूँ वही करो मुझे बहुत भूग लगी है मुझे खाने को दो नहीं तो मैं तुम्हारी वाव बात नहीं सुनूँगा ठीके ठीके देरीओ देरीओ खाने के लिए आये आये मेरे साथ आये सही मैं लक्ष्मी भोजन बहुत स्वाधिष्ट बना था और क्या बोल रही थी बोलो तो जरा बोल रही हूँ कि मुझे एक सीताहर बना दीजियेगा ओ तो यही बात है लेकिन मेरी भी एक शर्थ है कैसा सर्थ? तो आज रात में गरम गरम पूरी और पनीर की सबजी खिलाओगी तो क्यों नहीं खिलाओंगे जरूर खिलाओंगे कैसा बना है? बताए नहीं तो सुन्दर अती सुन्दर है मैं इस हार को पहन के तलाओ जाओंगी पानी लाने क्या बात है पारवती? तुम्हारे चेहरे से पता चलता है धर्ती पर प्रलाय आई है यह क्या ठीक हुआ? क्यों? क्या हुआ? गोपाल ठीक हो गया और इतना दीन भी बीत गया गोपाल अपने पत्नी को सीताहर बना के दिया और मेरे वक्त क्या हुआ? चमुच यह गोपाल की बड़ी गलती है मुझे लगता है गोपाल क्रिश्न चंदर राय के राज्यकार में व्यस्त रहने के कारण बली की बात भूल गया है भूल नहीं गया है वो आप भूले भाले हैं इसलिए सब को आप भूले भाले समझते हैं गोपाल को शर्त की याद दिलाने के लिए मैं नंदी को अभी भेज रहा हूँ हम ठीक है गोपाल ओ गोपाल ओ गोपाल पॉन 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 हाँ अरे बताशी अरे नकूल कहा हो तुम लोग कहा हो जब जो पेगदाब बच्चा ये कौन ही ये सुनो मैं नंदी हूँ कहलाश पती महेश्वर के पास से आ रहा हूँ दिवादी देव महादेव के शिष्य है आप प्रणाम ए लक्षमी तुम भी प्रणाम करो हाँ हाँ प्रणाम नंदी जी पेट दर्द के समय जो प्रतिग्या किया था वह भूल गया है क्या वही बाद याद दिलाने के लिए महादेव तुम्हारे पास भेजे हैं कौन बाद बताए तो यही बाद जो तुम बोले थे पेट जर्द ठीक होने पर जुड़ा भैस बली दोगे ओ याद आया याद आया लेकिन वह तो भैस नहीं मेश मेश बली चड़ाओंगा बोला था नहीं नहीं या कैसे हो सकता है मैं सबस्ट अपने कान चे सुना था ठीके ठीके वो तो हमेशा भांगधतुर खा के नसे में रथते हैं मैं तो नसा नहीं करती हूँ वह बात तो मैं कौपाल को बोला था कौपाल क्या बोला है बोल रहा था पूश में हम लोगों के कान बिलकुल ठंडे हो जाते हैं अच्छी तरह सुन नहीं पाते और मा तो जुगों से वर्फ पर निवास करती हैं उनके कान के बारा बज गये हैं बोला था मेश और सुनी थी भैस ठीक है ठीक है तुम अभी जा आओ जो आग्या हो अरे तुम्हें भी कहता हो बार्वति अधिक लालाच अच्छा नहीं है भैस के पतले अगर मेश देता है तो इसमें चिलाने की क्या बात है शांति से तपस्या भी नहीं करने दोगी क्या ठीक है आप कीजी अपना तपस्या मैं चलती हूँ प्रडा मा ब्रेंगी क्या बात है मा मैं सुना था कि धरती वाला गोपाल आपको दो भैस बली देने के लिए कहा था कब तक देगा मा मैं भी थोड़ा परसाद पा जाता मा और क्या बेटा भींगी वो भैस नहीं मैस था अरे मेस भैस जो भी हो कब देगा पता नहीं समय नहीं बताया तो जाकर मैं सही समय पता करूँ मा जाना है तो जाओ मगर ध्यान रखना महादेव को पता ना चले आप बिलकुल निश्चिंद रहिए मैं बाबा को अभी अभी एक चिलम भर कर दे आया समाप धोने के पहले ह कि मैं कवर लेकर वापस आजाओंगा गुबाल ओ गुबाल कौन कौन है आप मैं भिंजी शीवकार दूसरा परधान सिस्य प्रणाम देव महराज दोनों में इसका बली दोगे बोलो तो सुनिये देव महराज उन दोनों की उम्र हो गई है चर्बी वाला मांच खाना ठेक नहीं होगा इसलिए सोचा मेश के बदले एक जोड़ा हंस बली में दे दूँगा हांस हांस नहीं समझे अरे राज हांस चरक संग्रिता में आप अवस्चे पड़े होंगे की पक्षी का मांच सुपाच होता है आप देखिये ना खाना बन गया थोड़ा बहुत खाकर राज सभा के लिए निकलूँगा और वापस आते समय राज उद्यान से दो हंस चुराक लाओंगा और अगली आमोश्या मा के लिए बली दे दूँगा ठीक है ए क्या वरिंगी किसने चंद्र का हंस चुराके मेरे लिए वाली देगा हा मा यही तो कहा इन चोरी करना महा पाप है वरिंगी और यह पाप मुझे भी लगेगा नहीं नहीं मुझे रोखना पड़ेगा गोपाल को मैं अभी जाओंगी अभी जाओंगी प्रित्थि भी पर ए क्रिष्ण करुणा सिंधो दीन बंधो जगत पते गूपेश्वर गोपाल कौन ए महा मया पारवती देवी दूरगा मा मा आपके चरणों में इस गोपाल का कोटी कोटी प्रणाम गोपाल तू क्रिष्ण चंद्र के हंस चुरा के मेरे लिए वली देने वाला था तू जानता है ना चोरी करना महा पाप है हा मा रिंगी जी को पली की बात बताते समय हमें भी यह बात याद आई थी इसलिए मैं ठीक किया हूँ चोरी करक नहीं छमता के अनुसार जो भी होगा आपको जरूर उच्सर्ग करूँगा तो क्या दोगे? रोहू मचली बरसात के समय पोकर में चारा छोड़ा था इस वर्ष बहुत बड़ी बड़ी हुई है खा कर देखा हूँ बहुत स्वादिश्ट है हंस से रोहू मचली? यही छमता है मा नहीं तो हंस चोरी करके नहीं नहीं तु मुझे रोहू मचली ही देना चोरी मत करना रोहू मचली दूँगा अना घोड़े का अंडा का? पारवती स्वामी, परणाम स्वामी सुना तुम्हारा भक्त गोपाल, हंस के बदले तुम्हे मचली खिलाएगा कैसे जाने? ठीक ही समझती हो, बात क्या सत्य है? सत्य है स्वामी कब? अगली आमवश्य को अश्वर डिम्ब खिलाएगा क्यो? उस फिर्थिवी पर देखो पूरे पचास स्वण मुद्रा है गिन कर देख लो गिनने की क्या बात है? आप मुझे कम देंगे तो फिर मैं चलता हूँ ए क्या मनुश्य इतना चल करते है? इसको सवक सिखाना पड़ेगा चलो मैं भी तुम्हारे साथ चलूँगा जूटे चलिया मुझे हांस से मचली पे ले आया ओ भी बेच दिया तू क्या करूँगा मा? क्या करूँ मा? तुम्हारी बहुत सोने के हार से खुषती साथ साथ लाकर देना पड़ा हार दने के बाद घर में आई शांती नहीं तवाती विपत्ती और अशांती क्यों? विपत्ती किसकी? सिर पर सुनार का रिड है शाष्त्र मलिक काहे के अगनी, कर्ज और शत्रू नहीं रखना चाहिए आप मेरी मा है सोचा था आप मेरे दुख को समझेंगी लेकिन साहुकार मेरा दुख क्या समझेगा मा? बोलो इसलिए मचली बेच कर ताकि कर्ज चुका लूँ हाँ मा? अब क्या देगा मुझे? संध्या तो होने वाली है और थोड़ी देर प्रक्तिच्छा किजिए कुछ दिर बाद देंगू मच्छड आएंगे सोचता हूँ दो बड़े देंगू मच्छड पकड़कर आपके लिए आज ही बली दे दूँगा मच्छली से मच्छड पे उतर आया? ठीक है वही देना तु अपनी बात याद रखना मैं उसी से प्रसन होँगी उसके बाद भी एक समस्या है क्या समस्या? जीवित मच्छड तो मैं पकड़ नहीं पाऊँगा अगर पकड़ने लगू तो घर बाहर चारो और उतल पुतल मच जाएगी बली मैं नहीं दे पाऊँगा उससे अच्छा है आप दर्सन चक्र से दो मच्छडो को मार कर मेरे नाम से बली ले लेंगी और क्या कहूं माँ आपके लिए बताईए उसके बाद? उसके बाद क्या? आप लोग कैलास वापस जाएए और मैं भी घर चलूँ हाँ ए ना है